हेलो एवरीवन, मेरा नाम है शिवम, आप देख रहे हैं Jnv pathsala. प्रेजेंट टाइम में मैं जवाहर navodaya vidyalaya KUSHINAGAR का छात्र हूं। यहाँ पे मैं स्पेशली बात करूंगा क्लास 11th को लेकर के। पहले मैं कुछ चीज़ें आपको बताता हूं कि navodaya vidyalaya की अगर आप ऑफिशियल साइट पे आते हो तो जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि navodaya vidyalaya के ऑफिशियल साइट पर लिखा गया है कि 15 जुलाई तक जो होता है क्लास 11th में एडमिशन कंप्लीट हो जाना चाहिए। तो ये जो चीज़ होता था ये लॉकडाउन से पहले होता था, मतलब कोविड से पहले ऐसा हो जाता था। लेकिन कोविड के बाद क्या हुआ है कि आपको भी पता है कि जो बोर्ड एग्जाम्स के रिजल्ट वगैरह हैं, जो बोर्ड एग्जाम ये कितने ज़्यादा पोस्टपोन्ड होते हैं, आगे आ गए हैं। जो मतलब एग्जाम पहले फरवरी मार्च में हो जाया करता था, अब मई जून वगैरह में हो रहे हैं, उनके रिजल्ट कितने लेट से आ रहे हैं। तो इस वजह से मैंने आप लोगों से मतलब कमेंट में बहुत ज़्यादा, मतलब मेरे वीडियोस पे लगभग मैक्सिमम कमेंट, यानी मैं 6 9 पे भी वीडियो डाल रहा हूँ, वहाँ पे भी मेरे से यही पूछा जा रहा है कि क्लास 11th का कुछ बताइए, आप क्लास 11th का बताइए, क्लास 11th का फॉर्म कब आएगा, अभी तक फॉर्म क्यों नहीं आया है, क्या क्या अपडेट हो सकते हैं, ये सभी चीज़ों के लिए। तो यहाँ पर चलिए देखिए, यहाँ पर अगर मैं थोड़ा सा आपको क्लास 11th वाला पहले दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप आइएगा तो यहाँ पे एनरोलमेंट पॉलिसी पे अगर आप क्लिक कीजिएगा एडमिशन वाले सेक्शन में आकर के, तो यहाँ पे क्लास 11th वाला जब आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे सभी चीज़ें लिखा गया और यहीं पे लिखा गया कि क्लास 11th का जो है वो हर एक ईयर 15 जुलाई तक उनका एडमिशन जो है वो कंप्लीट हो जाना चाहिए। लेकिन इस बार क्या है कि ऐसा नहीं होगा और इसके लिए मैंने navodaya vidyalaya के जो ज्वाइंट कमिश्नर है, सॉरी असिस्टेंट कमिश्नर है, उनके पास मैंने मेल किया था। पहले मैं उनका E-mail ID आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप इसी सेक्शन में नीचे आइएगा, यहाँ पर 3 डॉट पर क्लिक करके सो यहाँ पे आप देख सकते हैं contact details of our officers जो दिया गया है, इस पे आपको क्लिक करना है। और जैसे ही इस पे आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आइएगा तो एक सर हैं एस के त्यागी करके, तो मतलब ये navodaya vidyalaya के असिस्टेंट कमिश्नर हैं। सो आप यहाँ पे देख सकते हो यही सर हैं सु-, सुशील कुमार त्यागी, यानी एस के, एस के त्यागी, इनका मतलब ऐसे E-mail ID पे दिखाता है। ये असिस्टेंट कमिश्नर है navodaya vidyalaya समिति में, ये इनका E-mail ID है। आप इस एक बार इस E-mail ID को आप देख लो यहाँ पे अच्छे से, और उसके बाद से मैं आपको आप मेरा मैंने जो उनको ऑफिशियल ईमेल किया था उसको आपको दिखाता हूँ। तो प्यारे दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने ये ईमेल खोल लिया है और यहाँ पे मैंने 2 दिन पहले उनको ईमेल किया था और मैंने लिखा था कि hello sir, I am a student of JNV KUSHINAGAR, मुझे क्लास 11th के प्रोसेस के बारे में जानना है, एडमिशन प्रोसेस के बारे में कब तक मतलब एडमिशन स्टार्ट होगा। और मैंने ये भी लिखा था कि navodaya vidyalaya की समिति ऑफिशियल सम-, ऑफिशियल वेबसाइट पे लिखा गया है कि क्लास 11th का जो प्रोसेस है वो 15 जुलाई तक डन हो जाना चाहिए। तो मैंने बोला था कि जितनी जल्दी हो सके आप मुझे इसके बारे में अपडेट दीजिए। तो यहाँ पे देखिए उन्होंने एक बात लिखी थी और इसको आप देखिए यहाँ पे नीचे भी आप देख सकते हैं, ये जो E-mail ID है ये उन्हीं का है। मैं थोड़ा सा आपको दिखा देता हूँ। ऐसे कई लोग होते हैं उनको लगता है कि ऐसे फेक वगैरह है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो E-mail ID था वो उन्हीं, उन्हीं का था E-mail ID.
और यहाँ पे आप देख सकते हो इनका ये सभी चीज़ें भी यहाँ पे भी इधर भी दिखाई दे रहा है। और उन्होंने लिखा है कि it's depend upon the declaration of result of class tenth by different boards. अब यहाँ पे आप एक बात को समझो, उन्होंने, मैंने आपको पहले भी वीडियो में बताया था कि आप लोगों का जो रिजल्ट, आप लोगों को, आप लोगों का जो एडमिशन का प्रोसेस है वो तभी डन हो पाएगा जब मैक्सिमम मतलब ज़्यादातर बोर्ड का रिजल्ट क्लास टेंथ का आ जाएगा। और आपको पता है कि मैक्सिमम जितने भी स्टेट बोर्ड हैं, लगभग मैक्सिमम स्टेट बोर्ड का जो टेंथ का रिजल्ट है वो आ चुका है। मतलब जो भी पेंडिंग में अभी बचा हुआ है वो भी सीबीएसई का ही रिजल्ट बचा हुआ है। तो आप यकीन रखो कि जैसे ही सीबीएसई क्लास टेंथ का रिजल्ट आता है, वो भी जल्द ही आने वाला है, ये तो आपको पता ही है। उसके कुछ ही दिन के बाद से, दो चार दिन के अंदर या एक सप्ताह के अंदर ही अंदर आप लोगों के लिए आपका फॉर्म आ जाएगा, आपका एडमिशन फॉर्म आ जाएगा। और एडमिशन फॉर्म आएगा तो मैं आप लोगों को अपडेट कर दूंगा। देखिए हर बार क्या होता था कि 15 जुलाई तक हो जाता था, लेकिन आपको पता ही है कि अब लॉकडाउन, कोविड वगैरह की वजह से हर एक चीज़ें काफ़ी आगे बढ़ चुकी हैं, तो इस वजह से इस बार डिले हो रहा है। और मुझे विश्वास है कि अब सभी चीज़ें आप समझ गए होंगे, तो अब क्लास 11th को लेकर के कोई भी चिंता करने की जरूरत नहीं है। आप लोग थोड़ा सा धैर्य बना करके रखिए और सीबीएसई का रिजल्ट आने दीजिए। मैक्सिमम चांसेस है कि उसके बाद से आप लोग का जो एडमिशन नोटिफिकेशन है वो आ जाएगा, आप लोग का जो एडमिशन प्रोसेस है वो स्टार्ट हो जाएगा। तो अगर Jnv pathsala पे नए होंगे तो Jnv pathsala को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को लाइक करके अगर किसी को जरूरत होगी इस वीडियो को तो उनके पास शेयर कर दीजिएगा। तो मिलता हूं फिर अगले वीडियो में, तब तक बने रहिए Jnv pathsala के साथ। जय हिंद, जय नवोदय।